नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम क्या बोल रहे हैं, छत्तीसगढ़ का इतिहास। इससे पहले भी मैंने जनजाति के ऊपर और बहुत सारे क्या वीडियो बनाए थे। अगर आप उन सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस YouTube Channel पर जाएं और वहां पे आपको उन सभी वीडियो का आपको क्या मिल जाएगा, एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा। साथ में आप छत्तीसगढ़ पीएससी या व्यापम का अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी वो बहुत उपयोगी होगा। क्लियर जी? तो आज हम देखने वाले हैं क्या, छत्तीसगढ़ का इतिहास। हम ये भी देखेंगे कि छत्तीसगढ़ का अगर इतिहास है तो राष्ट्रीय स्तर पर छत्तीसगढ़ के इतिहास का क्या प्रभाव है। साथ में हम ये भी देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में अगर डेढ़ सौ से दो सौ प्रश्न है, उन सभी प्रश्नों पर एक एक बार हम चर्चा करेंगे कि ये इंपॉर्टेंट है तो क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर आपको पूछे जा रहे हैं तो क्यों पूछे जा रहे हैं। आपको पीछे में बहुत सारी तस्वीरें दिखाई दे रही होगी, ये सभी जो तस्वीरें हैं किसी न किसी राजाओं के द्वारा बनवाया गया है, इसीलिए है भाई। क्लियर? तो आगे करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, छत्तीसगढ़ का इतिहास। क्लियर जी? देखिए सबसे पहला बोल रहा है चितवा डोंगरी प्राचीन शैल समूह निम्न में से पाषाण सॉरी निम्न में से किस पाषाण युगीन कालखंड से संबंधित है। मतलब आपको तो पहली सब याद होना चाहिए, तो उसके लिए अपन क्या करते हैं, एक बार इसके ऊपर चर्चा करते हैं। क्लियर भाई? और मैं जितनी चीजें बताऊंगा वो इंपॉर्टेंट रहेगा, ऐसा नहीं जबरदस्ती आपको बता रहा हूँ, होशियारी बघारने वाला काम नहीं भाई। आपको याद रखना है क्या, सबसे पहली आपको याद रखना है सबसे पहली क्या, पाषाण काल। तो आपको याद रखना है भाई पाषाण काल। अगर आप देखोगे पाषाण काल भारत में भी, तो सबसे पहले आपके लिए क्या आता है, पूर्व या पूरा पाषाण काल, पूर्व या पूरा पाषाण काल। उसके बाद आपके लिए क्या आता है, मध्य पाषाण काल। उसके बाद आता है आपके लिए क्या, उत्तर पाषाण काल। ये उत्तर पाषाण काल आता है क्या, नहीं आता। आप अगर भारत पढ़ोगे तो भारत के इतिहास में नहीं आता, लेकिन हम लोग छत्तीसगढ़िया हैं भाई, गुपचुप खाते हैं तो हमको पापड़ी चाहिए, चाहे दस रुपया खाए, पाँच रुपया खाए, बीस रुपया खाए, पचास रुपया खाए, पापड़ी हमको चाहिए। कई लोग तो और डेढ़ होशियार लोग रहते हैं, अगर पचास रुपया खाएंगे तो बार बार दस दस रुपया करके खाएंगे, पाँच आपको क्या मिल जाएगा, पापड़ी एक्स्ट्रा। बिल्कुल वैसा बात है। उत्तर पाषाण काल ये क्या चीज है, इसके ऊपर हम चर्चा जरूर करेंगे। उसके बाद है आपके लिए क्या, नव पाषाण काल।
देखिए भाई, सबसे पहले बोल रहे हो पूर्व पाषाण काल, आपको पूछता है, आपको कोई स्थल का नाम देगा और पूछेगा यह कौन से पाषाण काल से संबंधित है। चितवा डोंगरी भी आपके लिए वही स्थलों में से एक स्थल है, तो आपको याद रखना है मेरा नाम कोमल साहू। अब बोलोगे सर कोमल साहू से कैसे पूर्व पाषाण काल याद होगा, मैं याद करा रहा हूं, उसकी गारंटी मेरी है भाई। तो आपको याद रखना सबसे पहले के फॉर कबरा पहाड़, क्लियर जी। एम फॉर याद रखना आपके लिए क्या, महानदी घाटी। उसके बाद एस से याद रखना क्या, सिंघनपुर की गुफा। तो आपको याद रखना है क्या, सिंघनपुर की गुफा। अब ये तीनों के तीनों जो जगह है वो कहाँ से संबंधित है, रायगढ़ से। तो ये तीनों के तीनों स्थल कहाँ से संबंधित है भाई, रायगढ़ के। तो आपको याद रखना है रायगढ़। तो ये लिखा है आपके लिए पूर्व, पूर्व सबसे पूर्व को इंग्लिश में बोलते हैं प्री। जैसे आप si का पेपर देंगे, सीजीपीएससी का पेपर देंगे, सबसे पहले प्री होता है क्या, प्री। प्री के बाद क्या आता है, मध्य। मध्य क्या बोलते हैं भाई, मेंस। उसके बाद उत्तर, उत्तर देना क्या बोलते हैं, इंटरव्यू। तो आपको क्या बोलते हैं, इंटरव्यू। आप समझिए मध्य में आप मान लो हम लोग सब कोई पेपर देने बैठे, और आप ऐसे गलत मत लीजिएगा भाई, ठीक है। मान लो आप उस साइड बैठे, मैं इस साइड बैठा हूं, आप मस्त प्रीलिम्स का पेपर दिए, दिए, आपका मान लो प्रीलिम्स का पेपर नहीं निकला किसी कारण की वजह से, मान लो मेरा निकल गया, तो याद रखना मैं हूं क्या, कोमल सर, तो आपको याद रखना कबरा पहाड़। कबरा पहाड़ आपके लिए मध्य पाषाण काल से भी संबंधित है। महानदी घाटी और सिंघनपुर की गुफा ये दोनों नहीं आएगा इसमें, क्लियर जी। आप पहुंचे हम लोग किसके लिए, उत्तर पाषाण काल के लिए। काका हमार जिंदा है रे, आपका सीधा डायरेक्ट डायरेक्ट जुगाड़ है भैया, आप इंटरव्यू में बैठिए डायरेक्ट। तो आपको याद रखना अगर कोई आदमी उत्तर देता है तो सबसे अच्छा कौन उत्तर देता है। आप क्रिकेट देखे होगे, क्रिकेट में एक जन आदमी का नाम सुने होगे महेंद्र सिंह धोनी, तो आपको याद रखना है महेंद्र सिंह धोनी। तो आपको याद रखना है क्या, महेंद्र सिंह धोनी। <clears throat> ये सबसे अच्छा उत्तर देता था, सबसे अच्छा जवाब देता था। तो आपको याद रखना महानदी घाटी, आपको याद रखना सिंघनपुर की गुफा, तो आपको याद रखना है क्या, महानदी घाटी, आपको याद रखना है क्या, सिंघनपुर की गुफा। क्लियर जी। तो आपको याद रखना महानदी घाटी, आपको याद रखना सिंघनपुर की गुफा, आपको याद रखना है धनपुर। क्लियर जी। महानदी घाटी और सिंघनपुर की गुफा दोनों कहाँ संबंधित है, रायगढ़ का। आपको याद रखना है धनपुर।
अगर आप 2019 से पहले तैयारी कर रहे होगे और आपके पास पुराना बुक रखा होगा तो ये धनपुर दिखाएगा किसको? बिलासपुर को। लेकिन भाई अब ये बदल गया है, धनपुर अब कहाँ आता है? गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो आपको लिए लेना है क्या? गौरेला पेंड्रा मरवाही। पूछा हुआ प्रश्न है, धनपुर पाषाणकालीन स्तर छत्तीसगढ़ के किस जगह से संबंधित है? अगर आप पुराना <clears throat> प्रश्न लगाए होगे आपको दिखाई देगा बिलासपुर, लेकिन बिलासपुर से टूट के राज्य का नवीनतम और अट्ठाईसवां जिला कौन सा बना है आपके लिए? गौरेला पेंड्रा मरवाही। उसी गौरेला पेंड्रा मरवाही में आता है आपके लिए क्या? धनपुर। क्लियर? आगे बढ़े क्या? हमको याद रखना है क्या? नौपाषाण काल। तो नौपाषाण काल के लिए फिर आपको याद रखना है क्या? महेंद्र सिंह धोनी, या फिर आप याद रख सकते हो बिल्ली, बिल्ली इक्वल टू क्या होता है? कैट। जानते हो ना, यही तो होता है क्या? तो आप याद रख सकते हैं कैच, महेंद्र सिंह धोनी कैच करता था, साथ में बैटिंग भी करता था। क्लियर जी? तो सी फोर याद रखना है आपको क्या? चितवा डोंगरी, जो प्रश्न में आपको पूछा था चितवा डोंगरी। उसके बाद याद रखना है आपको क्या? बी, बी से याद रखना है आपके लिए क्या? बोमटीला। तो आपको याद रखना है भाई बोमटीला। उसके बाद ए से याद रखना है आपको क्या? अर्जुनी। तो आपको याद रखना है क्या? अर्जुनी। और ट से याद रखना है आपके लिए क्या? टेरम। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है चितवा डोंगरी, आपको याद रखना है बोमटीला, आपको याद रखना है अर्जुनी, आपको याद रखना है क्या? टेरम। जिसमें <clears throat> बीसी, ये आपको याद रखना है क्या? बोमटीला और चितवा डोंगरी, ये दोनों कहाँ से संबंधित जगह है भाई? राजनांदगांव से। तो आपको याद रखना राजनांदगांव से संबंधित जगह है कौन सा? चितवा डोंगरी और बोमटीला। आपको याद रखना अर्जुनी, अर्जुनी है भाई आपके लिए कहाँ से? दुर्ग से। ठीक है भाई, आपको याद रखना है क्या? टेरम, टेरम भी आपके लिए कहाँ से संबंधित है? रायगढ़ से। तो आपको याद रखना है क्या? रायगढ़। आपके लिए आप देखिए भाई, आपको कबरा पहाड़ पूछ चुका है, आपको महानदी घाटी पूछ चुका है, आपको पूछ चुका है सिंघनपुर की गुफा कि छत्तीसगढ़ के किस पाषाणकालीन स्थल से संबंधित है। आप समझिए, <coughs> मान लो आपको पूछेगा महानदी घाटी छत्तीसगढ़ के किस पाषाणकालीन स्थल से संबंधित है, ये आपके लिए पूर्व पाषाण काल से भी संबंधित है, ये आपके लिए उत्तर पाषाण काल से भी संबंधित है। क्लियर जी? आपको प्रश्न का प्रतिरूप समझना पड़ेगा कि वो प्रश्न आपसे कैसे पूछ रहा है, लेकिन हमको हमारे प्रश्न के लिए चलना है। हमारे प्रश्न में पूछा था चितवा डोंगरी, ये एकदम इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बार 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 पूछा गया है। तो आपको बोमटीला याद रखना है, आपको चितवा डोंगरी याद रखना है। क्लियर जी? तो ये जो चितवा डोंगरी है ये आपके लिए कहां से संबंधित है? राजनांदगांव से। तो आपको याद रखना है राजनांदगांव से संबंधित है।
अब देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, जो चितवा डोंगरी है ना, यहाँ पे आपको चीनी मानव, चीनी मानव का क्या मिला है, शैल चित्र मिला है, और यही मिला है आपको ड्रैगन की आकृति। इसलिए ये प्रश्न आपको सीजीपीएससी पूछता है कि ड्रैगन की आकृति या मानव शैलचित्र छत्तीसगढ़ के किस आपके पाषाणकालीन स्थल से संबंधित है। आपको याद रखना है क्या, चितवा डोंगरी। और चितवा डोंगरी हमारे लिए किसका था, नौपाषाण काल। तो आपको याद रखना किसका है, नौपाषाण काल। हमारे लिए आंसर हो जाएगा नौपाषाण काल। क्लियर जी, आपको चीजों को ऐसे धीरे धीरे प्रिपेयर करते बढ़ना है। क्लियर, आगे चले क्या। <coughs> अगला देखिए, छत्तीसगढ़ का खोजा गया पहला पाषाणकालीन स्थल निम्न में से कौन सा है? सिंघनपुर की गुफा, कबरा पहाड़ी, बोतल दाव, बोमटीला। इस चारों के चारों जगह से कम से कम 10 प्रश्न आपके लिए बनेंगे। सबसे पहला देखते हैं क्या, छत्तीसगढ़ का खोजा गया पहला पाषाणकालीन स्थल कौन सा है। जैसे मेरा नाम है Komal Sir, मेरा नाम कोमल से आपको कोई फायदा नहीं है, सर से आपको फायदा है, क्योंकि सर का अगर सर है तब आपको वो पढ़ा पा रहे हैं। तो आपको याद रखना एस, ठीक है जी। तो आपको याद रखना सिंघनपुर की गुफा छत्तीसगढ़ में खोजा गया पहला पाषाणकालीन स्थल था। क्लियर जी। <coughs> आप कहानी सुनो, कहानी से भी आपको पेपर में आता है। एक जन आदमी का नाम सुने होंगे, कौन, पंडित लोचन प्रसाद पांडे। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है भाई, इनके बारे में आप बताइए कि पंडित लोचन प्रसाद पांडे है कौन। पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे, तो पूछता है छत्तीसगढ़ कि ये पंडित लोचन प्रसाद पांडे हमारे लिए है कौन, इसके बारे में बता रहा हूँ। ये पंडित लोचन प्रसाद पांडे एक दिन ऐसे ही आ रहे थे घूमते घामते, कहाँ, रायगढ़ के आसपास। रायगढ़ के आसपास से जब पहुंचे तो ये देखे कि लाल रंग के कुछ शैल चित्र, मतलब दीवालों में, पहाड़ों में, गुफाओं में कुछ लाल रंग में लिखा हुआ है। वो गए, वहां पे पानी की बोतल रखे थे, थोड़ा छिड़क के देखे, उसको रगड़ के देखे, वो लाल कलर का जो रंग है वो प्राकृतिक रंग हो, हमारे जो रंग हम लोग इस्तेमाल करते हैं वैसा रंग तो था नहीं वो। उनके मन में जिज्ञासा हुआ कि है क्या चीज। बाद में वो क्या किए, पुरातत्व विभाग वाले को बताए, मध्य प्रांत के पुरातत्व विभाग को इसको सूचना दिए, वहां से लोग आए। तब देखे कि 1910 में एक जन आपके लिए कौन, एंडरसन, नाम क्या है भाई, एंडरसन। एंडरसन नाम के एक जन क्या है, इतिहासकार है, और उन्होंने पहली बार छत्तीसगढ़ का कोई स्थल को क्या घोषित किया, पाषाणकालीन स्थल। तो याद रखना 1910, 1910 में आपके लिए क्या, सिंघनपुर छत्तीसगढ़ का पहला पाषाणकालीन स्थल घोषित हुआ, छत्तीसगढ़ का पहला पाषाणकालीन स्थल घोषित किया गया भाई, किसके द्वारा? एंडरसन के द्वारा। <clears throat> लेकिन इसका सूचना किसको, किसने दिया था भाई? याद रखना पंडित लोचन प्रसाद पांडे, चूंकि इन्होंने पहली बार सूचना दिया था इसीलिए इनको बोला जाता है छत्तीसगढ़ के प्रथम पुरातत्ववेत्ता। ये प्रश्न भी आपको पूछता है कि छत्तीसगढ़ के पहले पुरातत्ववेत्ता या पुरातत्वविद कौन है, तो आपको याद रखना है भाई कौन? पंडित लोचन प्रसाद पांडे। क्लियर जी, आपको चलना है आगे। अब याद रखना है कि सिंघनपुर के गुफा में आपको मिला क्या था? यहाँ मिला था आपके लिए कुल्हाड़ी। पेपर में ये नहीं पूछेगा, लेकिन ये पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ का वह कौन सा स्थल है जहां पे आपको मत्स्य कन्या मिला था। मत्स्य कन्या, जैसे आप देखोगे समुद्री लुटेरे एक पिक्चर था, उसमें क्या होता है, जलपरी आती है, वो जो जलपरी है वो यहीं पे है, मत्स्य कन्या की आकृति प्राप्त हुई है। और आपको यही मिलता है सीढ़ी नुमा मानव। तो आपको अगर <coughs> पेपर में पूछे कि सीढ़ी नुमा मानव कहाँ से संबंधित है, आपको बताना एक जगह कौन सा, सिंघनपुर की गुफा। अभी तक ये प्रश्न पूछा है, ये प्रश्न पूछा है, और आपके लिए छत्तीसगढ़ का पहला पाषाणकालीन स्थल ये पूछा है। एक प्रश्न और पूछा है कि छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन पाषाणकालीन स्थल कौन है, अगर ये भी पूछेगा तब भी क्या बताओगे, सिंघनपुर की गुफा। तो सबसे पाषाण प्राचीन पाषाणकालीन स्थल भी है ये, और सबसे पहला खोजा गया पाषाणकालीन स्थल भी है। पूछेगा कौन इतिहासकार है जो उसका पुष्टि किया था, नाम बताना है एंडरसन। एंडरसन बताना है कितना, 1910 बताना पंडित लोचन प्रसाद पांडे। इन्होंने ही क्या दिया था, जानकारी दिया था, इसीलिए इनको क्या बोला जाता है, छत्तीसगढ़ के प्रथम पुरातत्वविद। क्लियर जी, आपको याद रखना है कौन, पंडित लोचन प्रसाद पांडे। आपको याद रखना है अगला <coughs> प्रश्न कौन, कबरा पहाड़। ये कबरा पहाड़ क्या चीज है, समझिए बहुत ध्यान से, आपको प्रश्न बनते हैं। आपको अगर जितना भी <coughs> पाषाणकालीन स्थल है, अगर उन सभी पाषाणकालीन स्थलों को देखोगे तो उसमें सबसे ज्यादा अगर आपको क्या मिला है, प्रमाण मिला, अवशेष मिला या जानकारी प्राप्त हुआ है, तो वो जगह है आपके लिए कौन सा, कबरा पहाड़। तो कबरा पहाड़ क्या है, सर्वाधिक जानकारी यहीं से प्राप्त होता है भाई। तो सब सर्वाधिक जानकारी प्राप्त वाला क्या है, पाषाणकालीन स्थल है। क्लियर जी, याद रखना है आपके लिए क्या, बोतलदा। तो आपको याद रखना है क्या, बोतलदा। जैसे ये है बोतल, ये आप देख रहे हो बोतल। तो अब मैं जैसे पकड़ा हूं बिल्कुल वैसे करना, एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूं भाई, मेरे कोई पैसा कौड़ी नहीं मिलेगा कि एक करोड़ दो करोड़ रुपए दे दिए। आप अपने मन से अगर देना चाहोगे तो मैं आपको फोन पे का अपना नंबर दे दूंगा, आप पूरा अपना जमीन जायदाद सब मेरे भेज सकते हैं, मैं सब एक्सेप्ट कर लेता हूँ। क्लियर? लेकिन अभी मैं पढ़ा रहा हूँ, आगे चले क्या आपको याद रखना है बोतलदा। अगर आप देखोगे तो मान लो आप समझिए ये जो इसका बॉटल का ढक्कन है आपके लिए क्या है, गुफा में एंट्री ले रहे हो, तो आपको पूछेगा जितना पाषाणकालीन स्थल है उसमें सबसे लंबी, क्या पूछा आपको, सबसे लंबी। तो आपको अगर पूछेगा कि सबसे लंबी पाषाणकालीन गुफा, तो बोतलदा है आपके लिए क्या, सबसे लंबी पाषाणकालीन गुफा। तो आपको याद रखना सबसे लंबी पाषाणकालीन गुफा आपके लिए कौन सा है जी, बोतलदा। क्लियर? आपको याद रखना है बोमटीला। बोमटीला हम देख चुके हैं क्या इससे पहले? हाँ, तो हम देख चुके थे भाई बोमटीला, ठीक है। ये इधर <clears throat> ये आपके लिए बोमटीला। बोमटीला कहाँ संबंधित है? राजनांदगांव से। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको क्या, छत्तीसगढ़ को। अच्छा, ये प्रश्न पूरा डील हुआ था कि नहीं? क्लियर? ये सिंघनपुर की गुफा ये बता दिए थे, बोमटीला भी आपको क्लियर हो गया था। आगे चलते हैं भाई, अगला याद रखना छत्तीसगढ़ को रामायण काल में किस शब्द से उल्लेखित किया गया है? क्लियर जी? पहला ऑप्शन आपको क्या दिख रहा है, कोसल। दूसरा दिख रहा है क्या, दक्षिण कोसल। तीसरा दिख रहा है क्या, दंडकारण्य। और चौथा आपको दिख रहा है क्या, सीता बेंगरा। सबसे पहले चर्चा करते हैं किसके लिए, आंसर के लिए। दक्षिण कोसल बोलते थे भाई। <clears throat> कोसल क्या चीज होता था ये समझिए। आप विंध्यन पर्वत श्रृंखला का नाम सुने होंगे, विंध्यन पर्वत श्रृंखला। ये विंध्यन पर्वत श्रृंखला है, इसके दक्षिण में एक जगह था नागपत्तन करके, एक क्षेत्र पड़ता था नागपत्तन क्षेत्र। यहीं पे एक जन राजा हुआ करता था, उसी राजा का नाम था कोसल। वो जो प्रतापी राजा था, बलवान राजा था, उसी के नाम पे इस पूरे क्षेत्र को क्या बोला जाने लगा बाद में, कोसल क्षेत्र। ठीक है जी। अब एक कोसल क्षेत्र भी दो भा-, भागों में क्या था, विभाजित था। एक आपके लिए था क्या, उत्तर कोसल, और दूसरा था आपके लिए क्या, दक्षिण कोसल। <coughs> ये जो उत्तर कोसल है, इसी उत्तर कोसल को माना जाता है कुछ इतिहासकारों के द्वारा अयोध्या, और ये था भाई दक्षिण कोसल आपके लिए क्या, छत्तीसगढ़। तो जो अयोध्या था, अयोध्या नरेश थे कौन आपके लिए जी, दशरथ, और यहाँ थे माता कौशल्या।
तो ये जो माता कौशल्या का अगर नाम कौशल्या भी पड़ा है तो ये कौशल शब्द से बना है। कौशल की राजकुमारी है माता कौशल्या। और माता कौशल्या का जन्म स्थली कौन है पूछता है छत्तीसगढ़। आपको बताना है भाई कि माता कौशल्या का जन्म स्थली छत्तीसगढ़ में कौन सा जगह है। वहीं पे भाई आपके लिए क्या हुआ, अभी विश्व का एकमात्र कौशल्या मंदिर का उद्घाटन हुआ। जगह का आप नाम बताएं, जगह का नाम है आपके लिए कौन सा, चंदखुरी। तो चंदखुरी विश्व का पहला और एकमात्र आपके लिए क्या है, कौशल्या मंदिर है। अभी रिसेंटली पेपर में पूछा हुआ, तो आपको याद रखना है चंदखुरी विश्व का, भारत का या छत्तीसगढ़ का पहला एवं एकमात्र कौशल्या मंदिर याद रखना है भाई आपको। जगह है कौन सा, चंदखुरी। क्लियर जी, आपको याद रखना है चंदखुरी, ठीक है। यहाँ जो भगवान श्री राम का मूर्ति स्थापित है कितना फीट का है, कोई कमेंट करके बताएं। पूछता है छत्तीसगढ़, मैं बता दे रहा हूं भाई आपके लिए कितना, इक्यावन फीट का। क्लियर जी। <clears throat> एक चीज आप अपडेट कर ले कि ये चंदखुरी का अभी जो नाम है रिसेंटली दो तीन दिन में क्या हुआ है, परिवर्तित होता है, परिवर्तित हुआ है माननीय बघेल जी के द्वारा। इसको आप कमेंट करके मेरे को बताएं कि क्या हुआ है, पूछता है छत्तीसगढ़। आगे बढ़े क्या जी, तो आपको याद रखना है क्या, दक्षिण कोसल। आप देख रहे हो ये लिखा आ रहा है आपके लिए कोसल। तो अगर आपको पूछेगा, जैसे हम लोग छत्तीसगढ़ी हैं, छत्तीसगढ़ी भाषा बोलते हैं, तो भाई अगर भाषा बोल रहे हैं तो कभी ना कभी आदमी बोलना सीखा होगा। तो अगर बोलना सीखा होगा तो सबसे पहला कौन सा भाषा बोलता था, तो ये प्रश्न आपको पूछता है छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा। चूंकि हम लोग कहाँ के रहने वाले हैं, कोसल का, तो आपको याद रखना है कोसली। ये प्रश्न आपको पेपर में पूछा है कि छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है, कोसली। तो आपको याद रखना है भाई क्या, कोसली। याद रखना है दंडकारण्य। ये दंडकारण्य जो है उसी में इक्ष्वाकु का एक पुत्र था दंडक। तो एक दंडक के नाम पे जो एक अरण्य था, एक वन क्षेत्र था, उसी क्या बोला जाता था आपके लिए, दंडकारण्य। ये सीता बेंगरा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहां से आपके लिए तीन चार चीज पूछता है। सबसे पहले पूछता है कि ये सीता बेंगरा कौन सी पहाड़ी का हिस्सा है, रामगढ़ की पहाड़ी <coughs> या इसी को बोलते हैं रामगिरी की पहाड़ी। ये रामगढ़, ये शोले वाला पिक्चर नहीं है जिसमें सांभा आ जाता है, गब्बर आ जाता है, नहीं, ये रामगढ़ हमारा छत्तीसगढ़ वाला रामगढ़। रामगिरी की जो पहाड़ी है कहाँ से संबंधित है भाई, सरगुजा से। <coughs> सीता बेंगरा, यहां से आपको प्रश्न पूछता है कि विश्व का या भारत का या छत्तीसगढ़ का प्राचीनतम नाट्य, प्राचीनतम नाट्यशाला प्राचीनतम नाट्यशाला कौन सा जगह है, आपको याद रखना है क्या, सीता बेंगरा। तो आपको याद रखना विश्व का प्राचीनतम नाट्यशाला। यही नाट्यशाला में एक जन आपके कौन आते हैं, कवि, महाकवि आते हैं। नाम क्या रहता है उनका, कवि कालिदास। ये जो कवि कालिदास जी है वो यहीं पे रामगढ़ की पहाड़ी में जब बैठते हैं तो एक तो बुक का रचना करते हैं। आप उस बुक का नाम बताइए, पूछता है छत्तीसगढ़। क्लियर जी, आप कमेंट करके बताएंगे, मैं आपको देखूंगा, आपको रिप्लाई करूंगा। क्लियर जी, तो आपके लिए ये प्रश्न क्लियर होता है। जब मैं आगे बढ़ूंगा तो आगे सब चीजों को आपको बताऊंगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं क्या, अगला याद रखना है आपको, सातवाहन काष्ठ अभिलेख छत्तीसगढ़ के किस स्थान से प्राप्त हुआ है। आपको यहाँ चार ऑप्शन दिख रहे हैं और चारों के चारों से आपको प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहली क्या लिखा है, बालपुर। <clears throat> देखिए पहले तो मैं आपको ऑप्शन बता देता हूं, किरारी इसका सही जवाब है। आपको ऑप्शन देखते चलना है कि ऑप्शन से आपको क्या-क्या प्रश्न पूछते हैं। सबसे पहली है बालपुर। बचपन में कभी क्रिकेट खेले हो? जब क्रिकेट खेलोगे तो वहां एक जन आदमी बॉलिंग करेगा, बॉल करेगा और मान लो उसको L B W leg by wicket का क्या करेगा, वो अपील करेगा। तो आपको याद रखना, बाल से याद रखना अपील। तो आपको याद रखना राजा अपीलक की मुद्रा प्राप्त हुई है भाई। तो एक जन क्या थे, सातवाहन कालीन राजा थे, नाम था उनका राजा अपीलक। राजा अपीलक की मुद्रा मिली है। ये आपको, आपको पूछेगा कि आपके राजा अपीलक की जानकारी छत्तीसगढ़ के किस स्थल से होता है, आपको बताना है क्या, बालपुर। क्लियर जी। <clears throat> आगे चल, आपको याद रखना किरारी। आपको पूछेगा क्या, ये पूछा है काष्ठ अभिलेख, तो क से काष्ठ अभिलेख, आपको क से याद रखना है किरारी, तो आपको याद रखना है काष्ठ अभिलेख, ये आपके लिए सही जवाब है। क्लियर जी। अगला याद रखना है गुंजी। अब मान लो आप समझ लो आप SI की तैयारी कर रहे थे और दो जन मस्त एकदम रिलेशनशिप में थे, एक गर्लफ्रेंड एक बॉयफ्रेंड। उसके बाद पता चला लड़का था SI की तैयारी करते करते एकदम गरीबी में जीवन जी रहा था, सीडी डिलक्स चलाता था। बाद में कोई कार वाला आया, उसका प्यार उसी में शहीद हो गया। वो लड़का फिर बाद में देखता है कि तुम मेरा इंतकाम देखेगी करके मरे जेल पढ़ा, ये सही बनने वाला डीएसपी बन गया। उसके पास आ गया कार, अब नो कार नो प्यार था। अब वो आदमी बोलता है कि मैं तेरे को बताऊंगा कि हाँ तू मेरे साथ क्या की थी, बदला आखिर बदला होते। वो आदमी क्या किया, मस्त पढ़ा डीएसपी बन गया। वो लड़की उसको देख लेती है, अरे ये तो डीएसपी बन गया। तब वो बार बार क्या करेगी, वर मांगेगी, बार बार वर मांगेगी। बार बार बोलने से क्या होता है, आवाज गूंजता है। तो आपको याद रखना राजा वरदत्त, वर मांगी थी ना, और वर में उसी वर को मांगी थी जो क्या बना था, डीएसपी। तो आपको याद रखना गुंजी, गुंजी राजा वरदत्त की, सॉरी राजा वरदत्त की जानकारी प्राप्त होती। ये तीनों के तीनों पेपर में पूछा हुआ प्रश्न। आगे चलते हैं, बेहराडी, ये आपके लिए भी चर्चा का एक विषय रहा है कि बेहराडी क्या चीज है। ये है भाई देश का पहला किसान स्कूल। क्लियर जी? तो देश का पहला किसान स्कूल। अब ये चारों के चारों जगह आपसे कहां से संबंधित है? जांजगीर चांपा जिले से। तो आपको अगर पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में सातवाहन काल छत्तीसगढ़ के किस जिले से संबंधित है, बताना है भाई आपको कौन सा जगह, जांजगीर चांपा। क्लियर जी? आपको पेपर ऐसा पूछता है। क्लियर? आगे चले क्या? <coughs> अगला याद रखना है भीमसेन द्वितीय के आरंग ताम्र है भैया, आरंग ताम्रपत्र अभिलेख से किस वंश की जानकारी प्राप्त होती है? आपको याद रखना है भीमसेन, चार वर्ड द्वितीय मतलब इसको ले ले दो। ठीक है जी। आपको दिया राज्र्शितुल्य कुलवंश, आपको याद रखना है नल नाग वंश, शरभपुरी वंश, पांडू वंश। आपको पहले मैं आंसर बता देता हूं क्या, राज्र्शितुल्य कुलवंश। अब देखिए आपको इसमें एक जन राजा का नाम दे दिया क्या, भीमसेन द्वितीय। तो आपको याद रखना भीमसेन द्वितीय का एक आरंग ताम्रपत्र अभिलेख मिला है। इसमें पहली बार पूछता है कितने राजाओं की जानकारी प्राप्त होती है, चार और दो। तो आपको याद रखना छह राजाओं की जानकारी प्राप्त होती है। ये प्रश्न आपको पूछा है भाई बार बार, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं छह राजाओं की जानकारी प्राप्त होती है। दूसरा आपको पूछेगा, आप कुछ ऐसे राजवंश होते हैं जिन्होंने छत्तीसगढ़ में प्रशासन किया, जिसको हमको बेसिकली पढ़ना है, उसी का नाम है छत्तीसगढ़ का प्राचीन इतिहास। तो याद रखना है भाई छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन क्षेत्रीय राजवंश है। ये प्रश्न आपको बार बार पूछता है कि छत्तीसगढ़ में अगर कोई वंश, कोई राजा, कोई डायनेस्टी अगर वंश किया है, राज किया है, प्रशासन किया है, तो उसमें सबसे प्राचीनतम कौन है? आपको याद रखना राज्र्शितुल्य कुलवंश। क्लियर जी। उसके बाद याद रखना है क्या, नल नाग वंश, शरभपुरी वंश, पांडु वंश, सबके ऊपर चर्चा किया जाएगा। क्लियर भाई? लेकिन जरूरत आने पर आगे हम लोग प्रश्न ऐसा बनाए कि इन सबके ऊपर चर्चा किया जाएगा। अभी आपके लिए आंसर है कौन, राज्र्शितुल्य कुलवंश। आपको याद रखना भीमसेन द्वितीय, इनका आरंग ताम्रपत्र अभिलेख, छह राजाओं की जानकारी, छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीनतम क्षेत्रीय राजवंश। क्लियर। अब छह राजा का अगर नाम देखना है तो देख लेते हैं। अगर हमको नाम दे दिया कौन, <coughs> भीमसेन द्वितीय, तो अगर भाई भीमसेन द्वितीय है तो भीमसेन प्रथम भी होगा।
क्लियर? तो आपको दो नाम तो क्लियर हो गया। अब मान लो भीम जैसे उसका बॉडी है, मतलब हल्का टाइप एकदम, ठीक है, भारी बॉडी बनाए, मतलब क्या खाता होगा वो? सूरा खाता होगा, सुअर। तो आपको एक आदमी का नाम याद रखना, सूर या सुअर, ठीक है जी, सूर या सूरा। अब मान लो आप उस आदमी से भिड़ गए और वो आपको भारी दू चल रहा है, भारी दू चल रहा है, आपका पूरा हालत टाइट हो गया, मतलब आप क्या पात्र हो जाओगे? दया का। तो आपको याद रखना है क्या? दयित प्रथम, उसके बाद याद रखना है दयित द्वितीय। दो नाम आपको और याद हो गया, भीमसेन प्रथम, भीमसेन द्वितीय, सूरा या सूर, उसके बाद दयित प्रथम, दयित द्वितीय। हमको छठवां नाम याद रखना है। आप बोलते हैं ना घर का भेदी लंका ढाए, आदमी का नाम आपको याद आया होगा कौन सा? विभीषण। तो आपको याद रखना छह राजाओं की जानकारी प्राप्त होती है, जिसमें भीमसेन प्रथम, भीमसेन द्वितीय, सूर्य सूरा, दैत प्रथम, दैत द्वितीय, या याद रखना है आपको क्या? विभीषण। ये छह राजाओं की जानकारी प्राप्त होती है। ये प्रश्न आपको पूछा हुआ है, ये प्रश्न आपको पूछा हुआ है और आपको ऐसा भी पूछ सकता है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? आपको याद रखना अगला राजवंश पूछ रहा है, निम्न में से किस शरभपुरी शासक ने पहली बार स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन कराया? मतलब ये चार ऑप्शन है, अब ये चारों के चारों ऑप्शन आपके लिए क्या है? शरभपुरी वंश से संबंधित। क्लियर जी? पहला आपके लिए लिखा है शरभ राज, ये आदमी सिर्फ दारू पीता था, इसको कोई मतलब नहीं है। ठीक है जी, अपना राजधानी बनाया वो भी अपने नाम पे, क्या शराब ला पीना है, क्या बोल रहा है वो? शरभपुरी। ये शरभपुरी नाम का एक स्थल था, उसी को क्या बनवाया था? अपना राजधानी बनवाया था। अब तो आपको याद रखना शरभपुरी इसका क्या था? राजधानी। पेपर में जो आपको पूछता है वो देख, आपको अगर पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में शरभपुरी वंश का संस्थापक कौन था, तो ये था भाई शरभपुरी वंश का संस्थापक। या आपको दूसरे रूप में पूछ सकता है कि शरभपुरी वंश का पहला राजा या पहला शासक कौन था, तो यही था भाई। क्लियर? अगर इसकी आप जानकारी देखोगे तो इसकी जानकारी कहाँ होती है? आप अगर गुप्त साम्राज्य देखे होगे तो जो गुप्त साम्राज्य में एक आदमी का नाम सुने होगे, कौन? भानुगुप्त। भानुगुप्त का एक अभिलेख बहुत फेमस अभिलेख है, नाम बताइए भाई, उस अभिलेख का नाम है एरण अभिलेख। एरण अभिलेख का मेरे को तिथि कोई बता देगा, पूछता है छत्तीसगढ़, बताइए भाई ये अभिलेख कब आपको इसमें एक तिथि मिलता है, तिथि है कब, आप मेरे को बताइए। इसके बारे में खास बात बता रहा हूं। ये जो एरण अभिलेख है वो पूरे भारत का पहला पेपर पूछा हुआ है भाई, आप अगर लिखना है तो लिख सकते हैं, मेरे पास थोड़ा जगह का है तो आप लिख सकते हैं कि सॉरी भारत का पहला अभिलेखित सती प्रथा का प्रमाण है। सतियां तो बहुत पहले से हो रही थी, लेकिन अभिलेखित रूप में कहीं आपको रिटर्न मिलेगा तो इसी में मिला है भानुगुप्त का एरण अभिलेख। आपको याद रखना है 510 ईस्वी भारत का पहला सती प्रथा का अभिलेखित प्रमाण। क्लियर जी, आपको याद रखना उसी में सरबराज के बारे में जानकारी मिलता है। ये सरबराज आपके लिए क्या था, शरभपुरी वंश का संस्थापक था, शरभपुरी वंश का पहला शासक था। क्लियर जी, याद रखना प्रसन्नमात्र, प्रसन्नमात्र मतलब कोमल सर, विकट खुश आदमी जिसको जिंदगी से कोई लेना देना नहीं, अपने में खुश रहता था। और ये आदमी करता था किसका, विष्णु जी का बड़ा भयंकर बड़ा भक्त था, जैसे मैं हूं। क्लियर जी, ये किसका भक्त था, विष्णु जी का बहुत बड़ा भक्त था। तो आपको याद रखना प्रसन्नमात्र अपने नाम पे एक शहर का स्थापना करवाता है, क्या, प्रसन्नपुर। और यही प्रसन्नपुर है जो बिलासपुर में है और इसी को बोला जाता है क्या, मल्हार। तो आपको याद रखना है क्या, मल्हार, आपको याद रखना प्रसन्नपुर। और ये एक नदी के किनारे था, तो उस नदी के किनारे को नाम बताइए। अभी एक नदी है कौन सा, लीलागर। तो ये जो लीलागर नदी है, इसी लीलागर नदी को उस टाइम में बोलते थे निडिला नदी। तो ये जो निडी <coughs> निडिला नदी है, उसी नदी के किनारे पर जो वर्तमान आपके लिए क्या कहलाता है, लीलागर नदी, एक शहर की स्थापना कराते हैं। उस शहर का ना, क्या नाम था, प्रसन्नपुर, जिसे हम लोग वर्तमान क्या बोलते हैं, मल्हार। ये दोनों प्रश्न आपको पूछा हुआ है और ये प्रश्न तो आपको दस बार पूछ चुका होगा कि वो पहला कौन शरभपुरी शासक था जो क्या बनवाया था, स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन करवाया था। तो यही था भाई, क्या करवाया था, स्वर्ण सिक्कों का, स्वर्ण एवं रजत के सिक्कों का <coughs> सिक्कों का क्या करवाया था, प्रचलन। क्लियर जी, खांस रहा हूं भाई, डोकरा मत समझे, मौसम का मार है इसलिए हम बीमार है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना प्रवर राज, प से याद रखना भाई, प प्रवर, प्रवर परिवर्तित कराया। इनकी राजधानी कहाँ है भाई बताइए आप लोग, शरभपुरी। ये आदमी परिवर्तित करा देता है। तो ये आपको प्रश्न में बार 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 पूछता है कि वह कौन सा शरभपुरी शासक है जिसने क्या सरभपुर से श्रीपुर, तो क्या बोला आपको, शरभपुरी से श्रीपुर, जो श्रीपुर है, हम लोग छत्तीसगढ़िया आदमी, दुर्ग मतलब दुर्ग, तो श्रीपुर को अभी हम लोग क्या बोलते हैं, सिरपुर। तो जो वर्तमान आप सिरपुर जाते हो उसमें जो राजधानी परिवर्तन करवाया था वो यही प्रवर राज प्रथम था। तो आपको याद रखना प्रवर राज प्रथम वही व्यक्ति है जो सरबपुरी से कहा श्रीपुर अपना क्या किया था, राजधानी परिवर्तन। तो ये प्रश्न आपको बार बार पूछता है कि राजधानी परिवर्तन कहाँ हुआ है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या। अगला याद रखना है हमको प्रवर राज द्वितीय, इसके फादर थे कौन, सुदेव राज। <coughs> ये जो सुदेव राज या इसी बोलोगे महासुदेव राज, ये सुदेव राज इसी घर एक जन आदमी चाकरी करता था। अब बताइए मेरे एक डिफरेंस बिटवीन नौकरी एंड चाकरी। नौकरी क्या होता है, उसमें एक आपको फिक्स सैलरी मिलेगा, भाई फलाना काम करोगे तो फलाना इतना अमाउंट मिलेगा। चाकरी क्या चीज होता है, घर में खाने के लिए दे देते हैं। जैसे एक पिक्चर था क्या, हम्म, राजपाल यादव का और शाहिद कपूर का, जिसमें शाहिद कपूर क्या रहता है, गूंगा रहता है जी। याद आया आपको पिक्चर का नाम? पिक्चर का नाम आएगा तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। आपको याद रखना है कौन, सुदेव राज। ये सुदेव राज के घर एक जन आदमी चाकरी करता था, उसी का नाम था कौन, इंद्रबल। ये इंद्रबल क्या करता है, ये डोकरा हुआ, प्रवर राज द्वितीय को क्या किया, राजा बनाया और यही इसकी हत्या कर देता है। लेकिन उस टाइम पे राजा कौन रहता है, प्रवर राज द्वितीय। तो यहां से एक प्रश्न पूछता है कि अंतिम आपके लिए सरभपुरी शासक कौन था, तो अंत अंतिम आपके लिए शरभपुरी शासक कौन था जी, प्रवर राज द्वितीय। देखिए एक चीज से आपको इतने सारे प्रश्न बनते हैं। क्लियर, आगे बढ़े क्या, तो इसका आंसर तो बता दिया था आपको। अगला चलते हैं, अगला याद रखना, राज्य में सर्वप्रथम किस पांडुवंशी ने, सॉरी पांडुवंशी शासक ने, ज्यादा अच्छा रहेगा, किस पांडुवंशी शासक ने सकल कौशलाधिपति की उपाधि धारण की थी। अब देख चुके हैं, इससे पहले क्या हो चुका है, यहाँ पे प्रवर राज को, सॉरी प्रवर राज को हटाया गया। इसके फादर थे कौन, सुदेव राज, उसको इंद्रबल के द्वारा क्या किया गया, मारा गया, उसका हत्या किया गया। अब एक नया राजवंश का स्थापना होगा। जो ये इंद्रबल है, ये इंद्रबल है आपके लिए क्या, पांडुवंशी। तो अब छत्तीसगढ़ में एक नया राजवंश आएगा जिसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, पांडुवंश। क्लियर जी। अब ये पांडुवंशी राजा के लिए चलते हैं। <coughs> तो देखिए पांडुवंशी राजा सबसे पहले लिखा है उदयन। अब ये चारों जगह से भी चार अलग अलग प्रश्न पूछते हैं भाई। सबसे पहले आपको याद रखना है उदयन। ये जो उदयन है ये पांडुवंश का संस्थापक था भाई, पांडुवंश का संस्थापक।
या इसी को बोल सकते हैं आदि पुरुष। तो इसी को बोला जाता था आपके लिए क्या आदि पुरुष, या इसी को बोला जाता है कि आपके लिए संस्थापक। क्लियर जी, आपको याद रखना ये उदयन। और इसी के आपके लिए शासनकाल में एक और आदमी हुआ इंद्रबल। ये इंद्रबल था पांडु वंश का वास्तविक संस्थापक, या आपको इसी को पूछता है पांडु वंश का छत्तीसगढ़ में संस्थापक। आपको देख रहे हो भाई प्रश्न आपको कैसे कैसे पूछेगा, तो आपको प्रश्न जैसे पूछेगा आपको जवाब भी बिल्कुल वैसे देना है। उसके बाद बोल रहा है क्या, तीवर देव, आपको याद नहीं करना है। आपको क्या लिखा है, सकल कोसलाधिपति, ये लास्ट में ती खुद ही लिखती है, तो बिना किसी टेंशन के आपको याद रखना है। ती से क्या, तीवर देव, यही आदमी था जो क्या किया था, सकल कोसलाधिपति। अब इसका मतलब समझिए, सकल कोसलाधिपति का <coughs> तात्पर्य क्या होता है, संपूर्ण, सकल मतलब होता है संपूर्ण कोसल। अब देखिए कोसल भी दो पार्ट में था, एक उत्तर कोसल एक दक्षिण कोसल, और उसका अधिपति मतलब संपूर्ण कोसल का स्वामी था। मतलब केवल छत्तीसगढ़ नहीं जीता था, छत्तीसगढ़ के ऊपर आप थोड़ा बहुत एमपी वाला पोर्शन देखोगे वो, और थोड़ा बहुत उत्कल, उत्कल मतलब होता है उड़ीसा, वो सब जगह को एकमात्र राजा जीता था जिसको क्या बोलते थे, तीवर देव। ये तीवर देव का आपको जानकारी मिलता है दो जगह से, एक आपके लिए कौन सा, बालोद, और दूसरा जगह है राजिम। दो जगह से इसके अभिलेख प्राप्त होते हैं और दोनों जगह में यही लिखा है कि ये आदमी क्या था, कोसलाधिपति था। ये आदमी छत्तीसगढ़ से बाहर भी क्या किया था, जीता था। इसीलिए आपको अगर पूछेगा कि पांडु वंश का उत्कर्ष काल, अगर पांडु वंश का उत्कर्ष काल किसको बोलते हैं, तो आपको याद रखना पांडु वंश का उत्कर्ष काल माना जाता है किसके राज को, राजपाट को, तीवर देव का। यहां से आपको एक और प्रश्न पूछता है, देखिए इसी को बोल देगा महाशिव तीवर देव। आपके लिए आंसर तो यही है, पहले बता देता हूं आपके लिए। अगर दे दिया पेपर में कंफ्यूज करने के लिए एक बार दिया था कि ये जो महाशिव तीवर देव है किस आपके लिए राजवंश से या फिर किस धर्म को मानने वाला था। अब लिखा है आपके लिए क्या, महाशिव। आपको ये शिव वर्ड देख के क्या लगेगा कि भाई ये क्या होगा, शंकर भगवान को मानता होगा। नहीं, आपको यहीं पे पांडु वंश में लिख देता हूं कि लोग परम भागवत थे।
परम भागवत का मतलब ये होता है कि जो आदमी विष्णु भगवान को मानता है उसी को बोलते हैं भागवत। तो ये परम भागवत थे, तो ये आदमी भी क्या था? परम भागवत, परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। तो आपको याद रखना परम भागवत या वैष्णव मत के मानने वाले थे कौन आपके लिए? तीवर देव। आपको याद रखना रानी वाष्टा, रानी वाष्टा से आपको बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, इसको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। अगले प्रश्न <coughs> अगला याद रखना है क्या, प्राचीन छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल किस राजवंश के शासनकाल को माना जाता है? पहली आप ले लो पांडु वंश। पांडु वंश को आपको एक प्रश्न में और पूछेगा, स्वर्ण काल तो पूछा है, प्राचीन छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल, एक प्रश्न आपको यहां से होगा। अगला प्रश्न आपको ये पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में मंदिर निर्माण का काल किसको बोलते हैं? मंदिर निर्माण का का काल, मंदिर निर्माण का काल किसको बोलते हैं भाई? यही पांडुवंशी लोग को बोलते हैं। जो स्टोरी में पिछले जगह खत्म किया था उसको मैं आगे स्टार्ट करता हूं। ये आप देख रहे हो क्या, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर, आप घूमने तक गए होगे भाई। ये कहाँ है आपके लिए? सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। आपको ये पूछता है कि अगर ये लक्ष्मण मंदिर है तो आपको पूछेगा कि सिरपुर में जो विष्णु मंदिर है उस मंदिर को क्या बोलते हैं? तो भाई ये जो लक्ष्मण मंदिर है यही विष्णु मंदिर है। मैं क्या बोला था कि इन लोग क्या थे? परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। किसका? परम भागवत का। तो भाई परम भागवत के अगर उपाधि को धारण कर रहे हैं सब कोई, तो उन लोग किसका मंदिर बनाएंगे? विष्णु जी का। तो आपको याद रखना विष्णु जी का। और यहां से आपको प्रश्न, दो प्रश्न तो बनता है, आपको पूछेगा कि लक्ष्मण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कि जो रानी वाष्टा थी इन्होंने करवाया। रानी वाष्टा द्वारा क्या किया गया? इसका निर्माण कराया गया। भाई अब इसके पति का नाम था हर्षगुप्त। नाम सुनिए हर्षगुप्त। हर्षगुप्त मगध के मौखरी वंश के सूर्यदेव वर्मा, इसके फादर का नाम था क्या? सूर्यदेव वर्मा। इनका वंश का नाम क्या था? मौखरी वंश। तो मगध के मौखरी वंश के सूर्यदेव वर्मा की बेटी थी कौन आपके लिए? रानी वाष्टा। और ये उनसे शादी करने के लिए तैयार हो जाती किससे? हर्षगुप्त से। नाम से आपको नहीं पता चल रहा है कि आदमी भी कट खुश हुआ होगा। हर्ष, इतना हर्ष हुआ, इतना खुशी हुआ, इतना खुशी हुआ कि मर गया वो आदमी। समझ रहे हो? इतना भी खुश नहीं होना चाहिए कि निपट लो आप करके। तो हर्षगुप्त की असामयिक मृत्यु हो जाती, मतलब समय से पहले। तो उनके याद में रानी वाष्टा के द्वारा इस लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कराया जाता है। ये लक्ष्मण मंदिर छत्तीसगढ़ का पहला, आपको जो प्रश्न पूछेगा वो बता रहा हूं, ये सब के सब प्रश्न पूछे हुए हैं। छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर है, छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर। तो आपको अगर पूछा जाए छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर कौन सा है, आप बताएंगे कौन सा मंदिर, सिरपुर। आपको याद रखना है इसकी शैली कौन सा, ये है आपके लिए कौन सा, नागर शैली में भाई। तो आपको याद रखना नागर शैली में है और लाल ईंटों से, लाल ईंटों से बना हुआ। <clears throat> तो आपको याद रखना भाई ईटा से बना हुआ है, ठीक है। लगभग आपके लिए कब, छठवीं सातवीं शताब्दी में, आज से तेरह चौदह सौ साल पहले का एक मंदिर बना है, ईंटों में बना है और आज भी जस का तस खड़ा है। क्लियर जी। तो ये था भाई छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर, सिरपुर का विष्णु मंदिर, रानी वाष्टा के द्वारा निर्मित, अपने पति हर्षगुप्त के याद में निर्मित। आपको याद रखना है सब क्या धारण करते थे, पूरे पांडुवंश, परम भागवत की उपाधि। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित मंदिर, लाल ईंटों से निर्मित मंदिर, आपको याद रखना नागर शैली से निर्मित मंदिर। हर एक प्रश्न आपको पूछा हुआ, क्लियर जी। आपको याद रखना है ये, ये यहां से आपको तीन चार प्रश्न बनते हैं। आप देखिए हो क्या पिछला, ये आप देख रहे हो कौन सा, शरभपुरी वंश। ये शरभपुरी वंश के टाइम पे आपको क्या हुआ है जी, एक ताला गांव का नाम सुने होंगे आप, ताला गांव कहाँ पड़ता है आपके लिए, बिलासपुर। तो ये जो ताला गांव है बिलासपुर, यहां से आपको क्या मिला है, आठ अष्टभुजी शिव प्रतिमा। तो आपको अगर पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में किस जगह से अष्टभुजी शिव प्रतिमा मिला है, आपको वो पूछेगा विलक्षण शिव प्रतिमा, आपको वो पूछेगा क्या, सदाशिव प्रतिमा, आपको पूछेगा कि ग्यारह जीवों का उद्गम वाली प्रतिमा। और यहीं जब जाओगे एक ताल गांव तो आपको मिलेगा क्या, देरानी जेठानी मंदिर। तो आपको याद रखना देरानी जेठानी मंदिर, ये जो देरानी जेठानी मंदिर है ये है छत्तीसगढ़ का पहला मंदिर। ये ईंटों निर्मित मंदिर नहीं है भाई, उसमें मैं बोला था ईंटों निर्मित मंदिर, ये ईंटा का मंदिर नहीं है लेकिन मंदिर है। तो आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ का पहला, सबसे पहला मंदिर क्या है, देरानी जेठानी मंदिर। ये क्या मंदिर है करके पूछता है, आपको याद रखना शिव मंदिर। देख रहे हो कितना सारा प्रश्न बनता है एक जगह से, तो आपको याद रखना है ताला गांव, आपको याद रखना है देरानी जेठानी मंदिर। ये देरानी जेठानी मंदिर आपके लिए क्या है, शिव मंदिर है, छत्तीसगढ़ का पहला मंदिर है। <coughs> याद रखना है अष्टभुजी शिव प्रतिमा है, विलक्षण शिव प्रतिमा बोलते हैं, इसी को सदा शिव प्रतिमा बोलते हैं। आपको याद रखना ग्यारह जीवों का उद्गम हुआ है, ऐसा ये विलक्षण प्रतिमा है। अब ये विलक्षण प्रतिमा है क्या, देखिए ये है भाई, ये आपके लिए क्या विलक्षण प्रतिमा। इसमें आप देखोगे तो नभचर, जलचर, आपके लिए क्या उभयचर, सभी प्रकार के आपके ग्यारह प्रकार के आपके क्या जीवों का उद्गम दिखाया। देखिए आप अगर देख रहे हो तो यहाँ आपको कबूतर टाइप कुछ दिखाई दे रहा होगा, क्लियर जी। यहाँ देखो घुटनों में अलग अलग ये सब चीजें दिखाई दे रही है। तो आपको देखिए ये अलग है, ये अलग है, तो आपको अलग, ये सांप है देखो, ये आप अगर देखोगे तो आपको सांप दिखाई दे रहा है। तो ऐसे ग्यारह जीवों का उद्गम दिखाया गया। तो ये है भाई आपके लिए एकदम विलक्षण प्रतिमा। यहां से आपको तीन चार रूप में प्रश्न पूछता है, जैसे मैं आपको बताया हूं, क्लियर जी। तो आपको याद रखना है चीजों को एकदम धीरे धीरे आपको सब चीजें बनेगी। आपको ऐसे याद रखना है, आपको याद रखना है क्या, राज्र्शितुल्य कुलवंश छत्तीसगढ़ का पहला <coughs> क्या है जी, क्षेत्रीय राजवंश। आप एक चीज को जितने जगह लिखेंगे उतना अच्छा है आपके लिए, क्लियर जी। याद रखना आपके लिए नल नाग वंश, ये जो नल नाग वंश है इसमें आप विलास तुंग को एक बार चर्चा करेंगे, उसके बारे में भी हम आपको आगे बताएंगे, क्लियर। आगे बढ़े क्या, <clears throat> आपको याद रखना है मल्हार, जो मल्हार प्रसन्नपुर पढ़े थे क्या, तो यही जगह है आपके लिए मल्हार। अगर आप बिलासपुर के हो या बिलासपुर के आसपास के हो या आप छत्तीसगढ़ के हो भाई, तो आपका एकदम कर्तव्य होता है। अगर हम लोग कहीं घूमने जा रहे हैं, हम अगर छत्तीसगढ़ में, भारत में शिमला जा रहे हैं, मनाली जा रहे हैं, तो एक बार हमारा छत्तीसगढ़ भी तो देखे, हम भी तो जाने हमारा प्राचीन जो छत्तीसगढ़ है उसका इतिहास कैसा है, क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला पढ़ते हैं भाई अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न ये है, समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिणा पथ या दक्षिणाव्रत दिग्विजय में कौशल नरेश को पराजित किया। किस किस कौशल नरेश को पराजित किया? तो हम महेंद्र सिंह धोनी देख चुके थे क्या, तो आपको याद रखना है क्या, महेंद्र सेन। ये जो महेंद्र सेन थे ऊपर के चार संभाग में बैठते थे, <coughs> तो चार संभाग को उस टाइम पे बोला जाता था कौशल। आपको याद रखना पांचवा संभाग, पांचवा संभाग मतलब क्या बोल रहा हूं मैं, बस्तर को। तो ये जो बस्तर था, तो बस्तर था, उसी बस्तर को उस टाइम में क्या बोला जाता था, महाकंतार। तो महाकंतार नरेश थे हमारे लिए कौन, व्याघ्रराज। और उसी टाइम पे जो कौशल नरेश थे वो हमारे लिए कौन थे, तो आपको याद रखना कौन, महेंद्र सेन। ये आपके लिए प्रश्न एक बार, दो बार, दस बार पूछा गया प्रश्न, एकदम इंपॉर्टेंट है। तो आपको याद रखना जब समुद्रगुप्त आए थे और समुद्रगुप्त को क्या क्या कहा जाता है जी, सौ युद्धों का विजेता, आपको इसी को बोला जाता है संगीत प्रेमी, इसी को बोला जाता है क्या, भारत का नेपोलियन माना जाता है। इस व्यक्ति ने, इस पर्सनालिटी ने पूरे अपने जीवन काल में सौ से ज्यादा युद्ध किए और एक भी युद्ध में हारे नहीं। वो व्यक्ति है हमारे लिए कौन? समुद्रगुप्त। और इनको क्या बोला जाता है? भारत का नेपोलियन। समझो ये आदमी कब का है? गुप्त काल का, ठीक है जी। आपका 319 में गुप्त काल आपके लिए चालू हो गया था। नेपोलियन 1500 सौ के बाद में पैदा हुआ। आप सोचो इसके बाद इसके पीढ़ी में 10-20 लोग पैदा हो गए होंगे, तब पैदा हुआ होगा कौन आपके लिए? नेपोलियन। और इसको बोलते हैं भारत का नेपोलियन। नेपोलियन को बोलना चाहिए था भाई क्या कि भारत का समुद्रगुप्त। अब मैं तो नहीं लिखा हूं इतिहास, लेकिन बता रहा हूं कि मेरे को ऐसा लगता है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? तो आपको याद रखना है ये सब चीजें, आपको याद रखना नरेंद्र सेन, आपको याद रखना है हरिसेन, दोनों के ऊपर चर्चा होगा हमारे लास्ट प्रश्न के ऊपर। क्लियर? आगे चलते हैं भाई। लिखा महाकवि कालिदास किस वाकाटक शासक के समकालीन छत्तीसगढ़ आए थे? अब हम थोड़े देर पहले पढ़े हैं क्या? समुद्रगुप्त। अगर हम पढ़ रहे हैं किसको? समुद्रगुप्त को, तो समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के आगे फिर कौन हुआ? रामगुप्त। देखोगे आप, देखोगे किसको? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय। अगर आप देख रहे हो किसको? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, या फिर इसी को बोलते हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो द्वितीय थे, इन्हीं की पुत्री थी कौन आपके लिए? प्रभावती। तो ये जो प्रभावती को है इसको प्यार हो जाता है, प्यार, तो उनको किससे होता है? रुद्रसेन से। तो रुद्रसेन और प्रभावती दोनों का एक पुत्र होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? प्रवरसेन। तो आपको याद रखना प्रवरसेन। जब प्रवरसेन का राज्य अभिषेक होने वाला रहता है तभी महाकवि कालिदास, अब देखो ये चंद्रगुप्त द्वितीय थे, इसी के नवरत्न थे भाई। तो उस नवरत्न में एक जन आदमी था आपके लिए कौन? महाकवि कालिदास। अब ये जब कवि कालिदास जी आए, आप देखो <clears throat> इन लोग कहाँ बैठते थे, इनकी राजधानी कौन सा जगह था भाई? राजधानी कौन सा था? पाटलिपुत्र पटना। अब ये जब पाटलिपुत्र पटना से आए होंगे, देखिए पटना मतलब क्या हो गया आपके लिए? बिहार। अब जस्ट बिहार जाओगे तो हमारे छत्तीसगढ़ से ऊपर से टच करता है क्या यूपी, और यूपी के जस्ट बाजू में क्या आपके लिए बिहार। अब ऊपर से आए होंगे भाई छत्तीसगढ़, तो जब छत्तीसगढ़ आए बीच में पड़ गया इनको रामगढ़, और रामगढ़ में वहां इनको सल्फी ताड़ी दे दिए लोग, आराम से मारा होगा आदमी सूत गया चम मस्त। रात को उठे बारह एक बजे और देखे एकदम जबरदस्त छत्तीसगढ़, पॉल्यूशन फ्री छत्तीसगढ़, एकदम आपके रामगढ़ की पहाड़ी। उनको देख के छत्तीसगढ़िया लोग को देख के भारी खुश हो गए। और वहीं पे रात को बैठे बैठे एक ठो बुक लिख दिए, उसी बुक का नाम क्या है भाई? मेघदूतम।
क्या लिखे? मेघदूतम। ये मेघदूतम किसमें लिखे भाई? संस्कृत में। तो आपको याद रखना किसमें लिखे थे? संस्कृत में। तो भाई अगर संस्कृत में लिखा है ना तो कोई ना कोई आदमी उसका छत्तीसगढ़ी अनुवाद किया होगा। तो आपको याद रखना इसका छत्तीसगढ़ी अनुवाद कौन किया था, ये पेपर में पूछा जाता है। और मैं आपको बताया था छत्तीसगढ़ में छायावाद के जगह, तो म से मेघदूत और म से याद रखना कौन? मुकुटधर पांडे। तो आपको याद रखना भाई मुकुटधर जो पांडे जी हैं, इन्होंने इसका क्या किया था? छत्तीसगढ़ी अनुवाद। और ये जो व्यक्ति हैं, ये जो पर्सनालिटी है, आपको दो रूपों में पूछता है, छत्तीसगढ़ के छायावाद के जनक। ये प्रश्न आपको मैं बता चुका हूं, फिर भी बता रहा हूं, छत्तीसगढ़ में छायावाद के जनक माने जाते हैं। आपको याद रखना छत्तीसगढ़ के पहले पद्मश्री हैं। क्लियर जी? आपको प्रश्न कैसे बनता है जान रहे हो? तो आपको याद रखना है क्या? मेघदूतम। आपको याद रखना है क्या? प्रवर सेन। आपको याद रखना है ये दोनों तीनों जगह से भी आपको एक एक प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले चलते हैं नरेंद्र सेन। तो अगर अभी हम लोग बोलते हैं जैसे कोई पैर छू दिया तो खुशी रहा। अभी चल रहे हैं एक जन आदमी मोदी, मोदी मतलब आंधी बोलते हैं, मैं नहीं बोलता भाई, मैं किसी पार्टी को सपोर्ट ही नहीं करता, मेरे को बनना है लोक प्रशासक तो मैं काहे किसी पार्टी को सपोर्ट करूं। क्लियर जी? आपको याद रखना, मान लो आपको कोई पांव पर आप बोल दिए उसको क्या नरेंद्र भव, अभी मोदी जी चल रहे हैं तो नरेंद्र भव, तो आपको याद रखना कौन? भव, भव, तो आपको याद रखना भवदत्त वर्मन। तो आपको याद रखना भवदत्त वर्मन क्या था? एक वाकाटक, नहीं नहीं नहीं, नल नागवंश, मैं गलत बोल दिया जी, नल नागवंश। अब सर को आता नहीं है ऐसे मत समझिएगा भाई, बोलते बोलते कंटिन्यूअस बोलते रहोगे, कई बार दिमाग में चीजें नहीं आती, स्किप कर जाती, ठीक है। इसका मतलब ऐसे नहीं है सर को आ नहीं रहा है, क्लियर नहीं आ रहा है ऐसा नहीं, कभी कभी टीचर चेक करता है कि आप ध्यान दे रहे हो कि नहीं, मैं देख रहा था आप ध्यान दे रहे हो कि नहीं, क्लियर। आगे बढ़े क्या, तो आपको याद रखना भवदत्त वर्मन इसके ऊपर क्या किया, वो आक्रमण कर दिया, किसके ऊपर? नरेंद्र सेन। अब ये जो नरेंद्र सेन थे, ये जो पूरा राजवंश लिखा ये क्या थे? वाकाटक, ये थे भाई वाकाटक वंश। और इनकी राजधानी क्या था? नागपुर, जो वर्तमान नागपुर है इसको पहले बोला जाता था क्या? नंदीवर्धन। तो जो नंदीवर्धन था, नंदीवर्धन को पूरा तबाह कर दिए। अब ये उस टाइम पे देख लिए थे क्या, दूध का कर्ज पिक्चर, उसी टाइम पे ये जो पृथ्वी सेन है ये एकदम खौफ खाए बैठा था। आप तुम पहली मेरे घर वालों को मारे हो ना, मेरा भी टाइम आन दो, अपना भी टाइम आएगा करके ये अपना टाइम देख रहा था, ये भी जाक निपटाक सोच लेता है। तो आपको याद रखना पृथ्वी, पृथ्वी मतलब इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अर्थपति।
तो ये जो अर्थपति आपके लिए कौन रहता है, एक नल नागवंशी शासक रहता है, उसके ऊपर ये हमला कर देता है। और ये लोग कहाँ बैठे हैं? महाकंतार में। महाकंतार मतलब आपके लिए बस्तर, बस्तर में आप बीजापुर और बीजापुर में भोपालपट्टनम। तो भोपालपट्टनम को बोलते थे क्या उस टाइम पे? पुष्करी। तो पूरा पुष्करी को तबाह कर देता है कौन है? पृथ्वी सेन। तो ये दोनों प्रश्न भी पूछा है कि नरेंद्र सेन के ऊपर किस नल नागवंशी शासक ने अपना क्या किया था हमला, याद रखना आपको कौन? भवदत्त वर्मन। आपको याद रखना वो कौन सा वाकाटक शासक था जो नल नागवंशी अर्थपति के ऊपर क्या करता है? हमला करता है, आक्रमण करता है और पूरा पुष्करी को तबाह कर देता है, भोपालपट्टनम को तबाह कर देता है, बीजापुर को तबाह कर देता है। आपको याद रखना है कौन? पृथ्वी सेन। आपको ये विलासतुंग आपके लिए इंपॉर्टेंट नाम है भाई, यहां से आपको प्रश्न बनते हैं, आपको याद रखना विलासतुंग आपके लिए एक नल नागवंशी शासक है। कौन है भाई? नल नागवंश। नल नागवंशी शासक है। इन्होंने 700 से 740 ईस्वी में राजिम में राजीव लोचन मंदिर, क्या बोला आपको मैं, राजीव लोचन मंदिर का क्या कराया? निर्माण कराया। <coughs> तो आपको पूछा जाता है कि राजीव लोचन मंदिर का निर्माण किसने करवाया या किस राजवंश ने करवाया। राजवंश याद रखना है आपको कौन? नल नागवंश। आपको याद रखना है क्या? राजीव लोचन मंदिर, विलासतुंग। तिथि याद रखना है 700 से 740 ईस्वी। आपको अगर पूछेगा ये राजीव लोचन मंदिर किसका मंदिर है, तो आपको याद रखना है क्या, ये क्या मंदिर है? विष्णु मंदिर है। तो आपको याद रखना भाई ये आपके लिए क्या है? विष्णु मंदिर। अगर मैं आपसे पूछूं, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे कि छत्तीसगढ़ में किस किस स्थल पर विष्णु मंदिर है, ये आपका एकदम इंपॉर्टेंट काम है भाई, आप मेरे को बताइएगा कि छत्तीसगढ़ में किस किस जगह पे आपके लिए क्या है विष्णु स्थल है। आपको 5 से 6 जगह विष्णु मंदिर मिलेगा। मैं आप अगर मेरे बताएंगे तो एक आध आपसे छूट जाएगा, तो मैं उसको आपको बता दूंगा। क्लियर जी? तो ये था भाई आपके लिए क्या छत्तीसगढ़ का एक आपके लिए विशेष चर्चा, जिसमें हम लोग लगभग 150 से 200 प्रश्न देखे होंगे, एकदम कॉम्प्लिकेटेड लेकिन एकदम आसानी से। क्लियर जी? तो आपको लास्ट में जाते जाते एक चीज बोलते जाऊंगा, अगर आप किसी भी चीज का तैयारी कर रहे हो, चाहे आप si का तैयारी करें, चाहे आप CGPSC तैयारी करें, cg vyapam का तैयारी करें, आपको सब जगह में आपको छत्तीसगढ़ का इतिहास का जरूरत पड़ता है। साथ में कला संस्कृति, आपको भूगोल का भी जरूरत पड़ेगा। तो मेरा जो पूरा एक सीरीज चल रहा है, अगर आप चाहेंगे तो प्लेलिस्ट से भेज सकते हैं या यहाँ से भी अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। क्लियर जी? ताकि आपका फायदा हो, आपका लाभ भी हो और साथ में दूसरों का भी लाभ हो। क्यों? क्योंकि मोदी जी बोलते हैं ना सबका साथ सबका विकास, लेकिन मैं उसमें दो चीज और बोलता हूँ, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और हम सबका प्रयास। ठीक है जी?
तब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ये आपके दिमाग में होना चाहिए। क्लियर जी? तो आप निरंतर कोको के साथ पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।